ओहो फ्रेंड्स, आज मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ Snapdragon 680 Vs Helio G85 का। ये जो कंपैरिजन वीडियो मेरे चैनल पे आपको एक दो साल पहले मिल गया होगा, ये एक अपडेटेड सीरीज है क्योंकि इसके कमेंट आए थे कि इस वीडियो को दोबारा से अपलोड किया जाए, तो ये एक अपडेटेड सीरीज होने वाली है Snapdragon 680 Vs Helio G85 का। तो देखते हैं कि कौन सा प्रोसेसर अब बेटर है करंट टाइम में। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं Tech Room. सबसे पहले अब बात करते हैं यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन की। स्नैपड्रैगन अनाउंस किया गया था अक्टूबर 2021 में, हीलियो यहाँ पे अप्रैल 2020 में अनाउंस किया गया था। मतलब दोनों ही जो प्रोसेसर हैं थोड़े पुराने हो चुके हैं। क्लास की बात करें स्नैपड्रैगन लो एंड में आता है, हीलियो एक मिड रेंज क्लास प्रोसेसर है, बट दोनों का बजट जो है अब अंडर टेन थाउजेंड देखने को मिलता है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी लो रहती है। मॉडल नंबर की बात करें तो स्नैपड्रैगन का मॉडल नंबर S M six two two five है एंड हीलियो का model number M T six seven six nine Z है। टीडीपी की बात करें तो स्नैपड्रैगन एक फोर what based processor हो सकता है एंड हीलियो एक फाइव what based processor है। तो बात करते हैं आर्किटेक्चर की। आर्किटेक्चर वाइज यहाँ पे दोनों ही जो प्रोसेसर दिए गए हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर हैं। स्नैपड्रैगन में four core two point four gigahertz clock Kryo two sixty five gold Cortex A seventy three दिया गया है and four core two one point nine gigahertz clock Kryo two sixty five silver Cortex A fifty three है। तो A seventy three and A fifty three का कॉम्बिनेशन स्नैपड्रैगन में देखने को मिलेगा एंड हीलियो में मिलेगा two core two point two gigahertz clock Cortex A seventy five and six core one point eight gigahertz clock Cortex A fifty five देखने को मिलेगा। तो जो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव है बेटर है कॉर्टेक्स ए सेवेंटी थ्री से, मतलब आपको जो अभी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी कॉर्टेक्स से रिलेटेड वो हीलियो में बेटर देखने को मिलेगी स्नैपड्रैगन के कंपैरिजन में। बट यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन है उसमें four core number of core जो है फोर हैं जो कि कॉर्टेक्स ए सेवेंटी थ्री के साथ आते हैं। इसकी फ्रीक्वेंसी बेटर है एंड इसका जो नैनोमीटर टेक्नोलॉजी है वो भी सिक्स नैनोमीटर का है, तो इसमें आपको परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी। एंड अब बात करें इसके फ्रीक्वेंसी की तो स्नैपड्रैगन 2400 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आता है एंड हीलियो जो है ये 2000 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आता है। तो अभी स्नैपड्रैगन में आपको बेटर फ्रीक्वेंसी देखने को मिल रही है जिसकी वजह से इसकी परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाएगी। एंड फैब्रिकेशन का भी यही है कि जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है उतना बेटर प्रोसेसर बना जाता है। तो यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन वो सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है, हीलियो ट्वेल्व नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है एंड ट्वेल्व नैनोमीटर टेक्नोलॉजी आपकी बैटरी ड्रेन काफ़ी हाई करेगा एंड जो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव का पावर है उसे काफ़ी लूज करेगा। तो अब बात करें इसके ग्राफिक्स सपोर्ट की। ग्राफिक्स में जो स्नैपड्रैगन उसमें मिलता है एडनो 610, ये काफ़ी लो एंड क्लास का जीपीयू है इसमें आर्किटेक्चर एडनो 610 दिया गया है। हीलियो की बात की तो इसमें माली जी फिफ्टी टू एम पी टू मिलता है, आर्किटेक्चर का बाइफ्रॉस्ट है, जिसमें आप नॉर्मल गेमिंग कर सकते हैं बट हीलियो उतना ऑप्टिमाइज दिया नहीं गया है। एंड बात करें इसके फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की तो स्नैपड्रैगन 950 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है एंड हीलियो 1000 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है। बेटर फ्रीक्वेंसी यहाँ पे हीलियो में मिलती है एंड बेटर ग्राफिक्स भी आपको हीलियो में ही देखने को मिलेगा क्योंकि जीपीयू जो बेटर है वो Helio G85 का है। एंड अब बात करें फ्लोटिंग पॉइंट्स की तो स्नैपड्रैगन जो है वो 243 गीगाफ्लॉप्स की स्पीड शो करेगा एंड हीलियो 59, मतलब यहाँ पे आपको कंप्यूटेशनल पावर स्नैपड्रैगन में बेटर देखने को मिलेगी कंपेरिजन टू हीलियो।
मेमोरी टाइप की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर जो है L P D D R four X support करते हैं, बट रैम फ्रीक्वेंसी यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगी। स्नैपड्रैगन में two thousand one hundred and thirty three megahertz की स्पीड देखने को मिलती है एंड हीलियो में वन थाउजेंड एट हंड्रेड की। तो यहाँ पे बेटर रैम फ्रीक्वेंसी स्नैपड्रैगन के पास है, तो इससे स्नैपड्रैगन की परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी। एंड स्टोरेज में भी यही है, स्नैपड्रैगन के पास U F S two point two का मैक्सिमम सपोर्ट मिलता है, जबकि हीलियो में U F S two point one का, जिसकी वजह से स्नैपड्रैगन में परफॉर्मेंस और बढ़ जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पे गेमिंग ग्राफिक्स सपोर्ट की। तो गेमिंग ग्राफिक्स सपोर्ट में स्नैपड्रैगन का डेटा मैंने Realme nine i four G से लिया है एंड हीलियो का डेटा Redmi twelve C से लिया है। बात करें पबजी मोबाइल की तो यहाँ पे थर्टी का मैक्सिमम फ्रेम रेट सपोर्ट देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन में एंड ग्राफिक्स सपोर्ट की बात किया तो बैलेंस मीडियम का सपोर्ट मिलेगा स्नैपड्रैगन में, वहीं हीलियो में फोर्टी एच डी हाई का ऑप्शन दिया गया है। एंड नेक्स्ट बात करते हैं कॉल ऑफ ड्यूटी की, तो यहाँ पे थर्टी एंड फोर्टी का सपोर्ट देखने को मिलता है। ग्राफिक्स सपोर्ट में दोनों प्रोसेसर मीडियम का सपोर्ट कर लेते हैं, फ्रेम रेट का डिफरेंस आ जाता है। स्नैपड्रैगन में मीडियम सपोर्ट मिलेगा, वहीं हीलियो में मीडियम के साथ हाई। यहाँ पे हीलियो आपको थोड़ी बेटर गेमिंग करा के देगा, because में आपको जो बेटर ग्राफिक्स देखने को मिले वो माली जी फिफ्टी टू, तो यहाँ पे उसकी ग्राफिक्स बेटर है एंड ग्राफिक्स सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा करता है हीलियो। यहाँ पे बात करें वीडियो कैप्चर की, तो यहाँ पे वन के सिक्सटी एफ का सपोर्ट दिया गया स्नैपड्रैगन के साथ एंड हीलियो में मिलेगा two K at thirty F P S and playback भी ऐसी सेम रहने वाला है। बात करें डिस्प्ले की, दोनों ही प्रोसेसर सेम है, two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels का सपोर्ट करेंगे एंड दोनों के पास एन पी यू अवेलेबल है। हेक्सागन सिक्स एटी सिक्स मिलता है स्नैपड्रैगन में एंड हीलियो के पास मीडियाटेक का सपोर्ट मिलेगा। कनेक्टिविटी वाइज दोनों ही प्रोसेसर फाइव जी नहीं सपोर्ट करेंगे, पुराने प्रोसेसर हैं एंड फोर जी प्रोसेसर हैं। एंड यहाँ पे फोर जी की बात किया तो हीलियोस में थोड़ा पीछे देखने को मिलेगा, स्नैपड्रैगन में मिलता है L T cat thirteen and Helio में मिलेगा L T cat seven. Bluetooth wise यहाँ पे स्नैपड्रैगन में फाइव पॉइंट वन मिलेगा, हीलियो में फाइव पॉइंट जीरो, तो कनेक्टिविटी वाइज स्नैपड्रैगन एक बेटर प्रोसेसर बन जाएगा। वाईफाई सपोर्ट में दोनों ही प्रोसेसर में वाईफाई फाइव का सपोर्ट दिया गया है। नेक्स्ट अब बात करते हैं बेंचमार्क में गीक बेंचमार्क की। सिंगल कोर परफॉर्मेंस की बात की जाए तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन का स्कोर 375 आएगा, हीलियो का 359, तो दोनों ही प्रोसेसर सिंगल कोर परफॉर्मेंस में ऑलमोस्ट सेम स्कोर करेंगे। यहाँ पे किसी में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव का परफॉर्मेंस की वजह से यहाँ पे स्कोर आ रहा है, किसी में सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी की वजह से आ रहा है, तो यहाँ पे काफ़ी दोनों प्रोसेसर जो है सिंगल कोर परफॉर्मेंस में सेम रहने वाले हैं। बट मल्टी कोर का डिफरेंस देखने को मिलेगा, स्नैपड्रैगन 1568 स्कोर करेगा, जबकि हीलियो जो है वो 1278 स्कोर करेगा। हाँ, हीलियो में आपको फाइव फोर टी डी पी मिलती है, जिसकी वजह से इसका बैटरी ड्रेन बढ़ जाता है एंड यहाँ पे वन नैनोमीटर टेक्नोलॉजी उसे और इंप्रूव कर देगी। बाकी यहाँ पे जो आपको हीलियो का परफॉर्मेंस इंप्रूव देखने को मिलेगा वो है कॉर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव एंड यहाँ पे इसका जी पी यू बेटर है, जिससे आपको इसमें गेमिंग बेटर देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट अब बात करते हैं अंतुतु बेंचमार्क की। तो अंतुतु बेंचमार्क में यहाँ पे स्नैपड्रैगन का स्कोर two lakh seventy thousand four twenty आएगा एंड हीलियो का score two lakh thirty nine thousand one eighty आता है। तो ये स्कोर थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, तो यहाँ इससे मानेंगे कि स्नैपड्रैगन हल्का सा बेटर प्रोसेसर है हीलियो के कंपेरिजन में। एंड अब बात करें थ्री डी मार्क की स्कोर की, स्नैपड्रैगन फोर फोर्टी वन स्कोर करेगा एंड हीलियो का स्कोर सेवन ट्वेंटी फाइव है। हीलियो के पास बेटर जी पी यू है, इसी वजह से इसका बेटर स्कोर आता है थ्री डी मार्क का एंड इसमें मिलेगा आपको माली जी फिफ्टी टू।
अब बात करते हैं कंक्लूजन की कि कौन सा प्रोसेसर हुआ बेटर। तो परफॉर्मेंस की बात की जाए तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन 28 स्कोर करेगा एंड हीलियो का स्कोर 24 होगा। मतलब दोनों ही प्रोसेसर आपको परफॉर्मेंस में इक्विवेलेंट मैं बोल सकता हूँ कि लगभग से सेम ही परफॉर्मेंस देंगे। बेसिक काम करने के लिए दोनों ही प्रोसेसर बने हैं, आप इसमें कोई हैवी गेमिंग हैवी टास्क नहीं कर सकते हैं, फ़ोन लैग करेगा। एंड गेमिंग परफॉर्मेंस की बात की तो यहाँ पे हीलियो में मैं एक पॉइंट एक्स्ट्रा दूंगा बिकॉज इसमें बेटर ग्राफिक्स सपोर्ट आता है, इसका ग्राफिक्स भी बेटर है स्नैपड्रैगन के एडनो 610 के कंपेरिजन में। एंड बात की जाए बैटरी लाइफ की तो स्नैपड्रैगन बेटर है, 85 का स्कोर करेगा एंड हीलियो में 63 आएगा 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी की वजह से, जबकि स्नैपड्रैगन में 6 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी से बैटरी एंड परफॉर्मेंस काफ़ी इंप्रूव हो जाती है। Tech Room स्कोर की बात किया तो अब कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए, तो Snapdragon 680 को मैं 35 स्कोर दूंगा एंड हीलियो को 31। लास्ट वीडियो में आपने मतलब इसके पहले जो वीडियो बनाई थी मैंने Snapdragon 680 एंड Helio G85 का, तो उसमें मैंने बताया था कि गेमिंग में आपको स्नैपड्रैगन बेटर देखने को मिलेगा, लेकिन बेटर ग्राफिक्स आपको हीलियो में देखने को मिलेगा। एंड विनर की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर अच्छे प्रोसेसर हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें बेटर दी गई हैं हीलियो में, जैसे आपको उसमें 2K का सपोर्ट देखने को मिलेगा जो कि स्नैपड्रैगन में नहीं है, बट हीलियो को अब आप कंसीडर नहीं कीजिएगा, स्नैपड्रैगन को आपको लेना चाहिए क्योंकि आपकी बैटरी सेव करेगा, परफॉर्मेंस भी आपको बेटर ही देगा। एंड गेमिंग ग्राफिक्स की बात की तो नॉर्मल एंड लो एंड वाला गेमिंग दोनों में ही देखने को मिलता है बिकॉज दोनों ही लो एंड क्लास के प्रोसेसर हैं। एंड इस टाइम अगर आपको बजट का फ़ोन खरीदना है तो हमेशा आपको बैटरी देखना चाहिए क्योंकि बजट फ़ोन में इतना परफॉर्मेंस लेने का कोई मतलब नहीं है। अगर आप इन दोनों प्रोसेसर में से कोई भी प्रोसेसर लेने वाले हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो जाए। ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.